नमस्कार एसमेलिज में आफ सभी का स्वागत हैं मैं साईते कुमार और आप देखें हैं सेमेलिज आज हमाँ साथ है एडवेकिट आई यार सिंग जी जोके बहुजय समाज के बहुत बड़े चिंतक हैं और बहुजय समाज को जागरू करने के लिए हमसे तत्थ पर जाते हैं आज हम इसे पूछना चाहेंगे कि डॉक्टर भीम रामबेटकर साहब इतने बड़े ज्यानी थे अगर चाहते तो वो खुद का धर्म अपना सकते थे लेकिन फिर भी इसके बावजुद उन्होंने गोत्रम भुद का धर्म क्यों अपनाया देखें बाव साथ डॉक्टर मिड़कर चाहे बात शुतंतर भारत की हो या परतंत भारत की हो कोई भी नेटा या भारत का कोई भी महान प्रोष बावसाथ डॉक्टर मिड़कर की तो लान नहीं ठेर पाता है वे आधुनिक समाज के विज्ञानिक थे और मनो विज्ञानिक थे और वो ऐसे विद्वान थे कि अगर वो चाहते उनोंने कही बार कहा था लिल्ड आ इतनों गोर्वर्नर से कि मैं छाहूं तो अपनी योगता के आधार पर निया के किसी भी पद को हासिल कर सकता हूँ उन्होंने भारत का समदान मनाया और बारत का समदान बे जोड़ है बे तोड़ है बेमिशाल है लेकिन जहां तक धर्म को अपनाने वाली बात है कि उन्होंने बहुत धर्म को क्यों अपनाया उन्होंने अपना धर्म अपने नाम से अध्यन में उन्होंने ये बात उन्होंने पाई कि हमारे जो पूरवजों का धर्म हैं जो भी चमारों का महारों का जाटबों का या बहुजन समाज का जो धर्म हैं उनके पूरवजों का वे सब बहुत धर्म के नई थे उन्होंने ये भी पाई आप लद्धिन करके कि कभीर और गुरु रविदाश या जो भी महाश्चत हुए गुरु नानक वे उन सबों ने बहुत धर्म का ही प्रिचार करा था एक्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूँ जैसे गुरु रविदाश ने कहा कि मन चंगा तो कठोटी में चंगा उदर धंपद जो बहुत दों की बाईविल है धंपद जिसे आप कह सकते हैं सबसे पवित्र गीता है वो उनका धंपद बहुत गारत होता है जो धर्म का रास्ता है मानपता का रास्ता है उसके तहत में उन्होंने उसको धर्म को चलाया क्योंकि वो जानते थे यह उनके पूर लिवासों की संस्कूर्ति है संस्कूर्टियां भारत में दो प्रकार की एक संस्कूर्ति ब्रहामनबाद की ए और दूसरी सिर्मण संस्कूर्ति सिर्मन संस्कृती के दो पार्ट से, एक महाविर का पार्ट से, और दूसरा अपना बहुतन मुद्ध का पार्ट, उन्होंने पहली बार खोज करके ये बी बात उन्होंने बतायी थी, कि जो जेन है जो जेन है जिनको एक वर्ड होता है अरहत और एक होता है अरहंत अरहंत और अरहंत बुद्व पाली भासा के सब्दे और अरहंत जो है वो प्रातिक भासा का सब्दे जिससे जेन प्रियोग करते हैं उन्होंने ये भी पाया कि जो बौत धर्म हैं वो यहां के मूल लिवासियों का धर्म है और हम सब लोग को का है जितने भारत में बी ब्लोड गुरूप के लोग हैं वो सब बौत धर्म के उन्डाई हैं इविन जो मुसलिम बौत धर्म से दलित में अपने इसलाम धर्म में रोक सकें, अत्याचार को रोक सकें, सोशन को रोक सकें, और लोगों का चत्रमों की विकास कर सकें, और अन्या रोक सकें गरीब लोगों पर, इसलिए यहां के जो बहुत थे, वो इसलिए धर्म में गए हैं, दूसरा बावसाब ने धर्म को इसलिए अपनाया, जब उन्होंने विदेसों का दोड़ा करा, वहां पर उन्हों ने होटल पर लिखा देखा, कि केवल यहां पर जो है, यहां पर अपने आप मरे होए पशू का मीठ है, होटलों के बाहर लिखा हुआ था, तो बावा साब ने देखा कही चमार या माहर जाती ऐसी है जो भोजन के अभाब में अपने आपको सर्वाइब करने के लिए बहुत पहले मरे हुए पशुओं का मीठ खाते थे तो उन्हों का दुनिया के चमार माहरों को बहुत धर्म में आ जाना चाहिए क्योंकि उनके पूर बजों का धर्म है दूसरा हम लोग किसी पर जुल्म होता नहीं देख सकते हम किसी पर जुल्म नहीं करते ये हमारी सर्म सिर्मन संस्कृती है ये बहुत धर्म की पर्क है और उन्होंने बहुत ही पर्क कर बहुत धर्म को अपनाया और वो चाहते थे कि भारत की संस्किर्थी भारत में रहे, उनके लिए धर्म चलाना कोई बहुर बरी बात नहीं थी, लेकिन एक सवाल का मैं आपको जवाब दे दू, कि ये धर्म क्यों जरूरी है, उन्होंने बताया किसी धर्म का पतन कब होता है इस सवाल को, उन्होंने जो वर्ड में विस्ट के अंदर जो लोजिक की विस्ट विख्याद बुक है, उसका नाम है मिलिंद प्रिशन, मिलिंद प्रिशन में एक डायलोग से हैं, जो क्वेश्चन राजा मिनांडर हमारे जो बहुत विद्वाने नाक्चेंजी से पूछते हैं, कि किसी धर्म की हानी होती हैं, तो हो पूछते, हो कहते हैं कि जो धर्म सच्चाइप ट्रिका नहीं होता, ऐसे धर्म की गिलानी होती है, जो धर्म केवल धर्म या मंदिर या बहुत वियार साधन विक्तियों के लिए अपनी स्रिद्धा को प्रिक्रट करने के लिए होते हैं तीसरा कारण बताया उन्होंने कि जब धर्म के विद्वान नहीं होते दूसरे लोग धर्मों पर आच्छे प्लगाते या उन पर कलंक लगाते उनका जवाब देने के लिए प्रकंड विद्वान नहीं होते हैं तो धर्म की इगलानी होती है बाव साब ने का बहुत धर्म का प्रिचार करना चाहिए और एक अच्छे बहुत बहुत बनने से कभी भी कोई भारत में फायदा नहीं होगा बलकि और लोगों को बहुत धर्म में प्रिचार प्रिसार किया जाए लोगों को बहुत धर्म में लाए जाए जब भी बहुत धर्म फैलेगा और मैं होता हूँ निश्चित रूप से बहलेगा ये बहुत धर्म भारत की संस्कृति है और 22 में सद्धी तक हर व्यक्ति बहुत धर्म में अपनाएगा बावा साब ने 22 पृतिग्या बनाई है कि मैं ब्रमा विश्णु महेश को इसवन नहीं मानूँगा मैं राम किर्सन और सिव की पूजा नहीं करूँगा मैं कोई भी कारिये ब्रहमनों का हाथों से नहीं कराऊँगा इस तरह उन्होंने 22 पृतिग्या बनाई है उधर उन्होंने भारतिय संदान का निर्मान करा तो उसमें 22 चेप्टर है भारतिय संदान में उनका दरश्किकोंड पूर्ते विग्यानिके उन्होंने तीसरे सेजुल में थर्ड सेजुल में तीसरे अनसुची में लिखा है कि जब भी कोई ओन्रेविल सुप्रिम कोट का जज होगा ओन्रेविल हाई कोट का जज होगा रियास्पती प्रेश्डेंट होगा या कोई भी व पूरा विश्व एक परवार की तरह है और दूसरा जो है भारत सांती और खुशाली लाने के लिए पूरी मनत्ता जगत का पिरचार करेगा बाव साव का लिखा हुआ सम्दान में आर्टिकल 52 है जिसमें उन्होंने बताया है कि भारत जो है पूरे विश्व एक कुटम की तरह है ये हिंदू गलत कहते है ये बौध्धों की धार्णा थी कि पूरा विश्व के मानव एक तरफ ह और देखिए इस देश में मंगोल आए तरकिस आए विल्टिस आए और अंग्रेज आए और मुसल्वान मुगल आए उन्होंने भारत पर आक्रम करा जब भी हां के लोग भी देशों में गए चीन में जापान में कोरिया में तिब्बत में सिरिलंका में तो यहां के बहुत हमेशा वह सांती ले गए वहाँ पर ग्यान लेके गए ग्यान की पुस्तके लेके गए और वहाँ पर विश्व बंदुता की बात लेके गए जब भारत से लोग बहुत धर्म के दूसरे कंट्रीज में गए आज भारत की जो भी मानता है भारत को जो भी सम्मान है भारत को ज वो भी भारत के अधगार हैं या चाहे तो इंटरनेस्नल कोट अफ जिस्टिस में हो वो बुद्ध के कारण हैं और जब भी कोई आदमी भारत पर हमला करने के लिए आया वो हमेसे आप सांती लाया लेकिन जब यहां के बहुत विक्चू या बहुत विद्वान या शोग ने महंदर को और संग मित्रा को लंका में वेजा तो शांती फैलाई ज्यान फैलाया यह बहुत धर्म का है इसलिए बाद साब ने धर्म को इसलिए फैलाया क्योंकि पूरे विश्व के अंदर एक्विलिटी लिवर्टी एंड फिरिटिनिटी के अल भारतिये संदान के द्वार बहुत धर्म के द्वारा इस्तापित हो सकती है और बहुत धर्म का हमसे वही संबंद है हर मारव का जो शरीर का संबंद दिल की धर्कन से होता है थैंक यू दन्यवाद अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूतें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले